भदोही जुले के और आईकुत वाली इलाके के खेतल पुर्गाओं में बीते दिनों एक नाबालिक किशोर की गला घोट कर हुई हत्या के मामले का पुलीस ने बेहत चौपाने वाला खुलासा किया है रभिवार को एसपी डॉक्टर मिनाक्षी कात्या ने प्रेस कॉंफेंस के दरान पत्रकारों से बातचीत करते हुए बताया कि प्रेम प्रसंद के चलते हैं छे नाबालिक आरोपियों ने मिलकर किशोर की हत्या की थी और हत्या के पहले सभी आरोपियों ने मिलकर जमकर शराब पी थी और मृतक किशोर को भी सराब पिलाया था शराब के नसे में चूर होकर सभी छे आरोपियों ने मिलकर मृतक किशोर की गला घोट कर हत्या की थी इस हत्या कांड में शामिल सभी छे आरोपियों को पुलीस न दिख्ये दिनांग तेरह तारिखों शुक्रवार की दिन सुबर सुचना मिली दी कि एक बालत की रेट बॉड़ी खेट पे पड़ी है, सुचना पर ततकाल SHO, CEO, Additional SP एबन मेरे दुवारा मौकी का मुआइना किया गया, एफिसर्टीम को गुलाया गया और बॉड़ी को कबजे में लेकर पोस्वाटम के ये विजा गया, हरविंदू में उसमें जाच की गई, और सर्विलांस की मदद से और पुष्टाच की मदद से खाना और आईल की फिलिस ने और वारे सियों ने लग करके इस घटना का 24 घंट अचारी है, इसलिए यहां मौजूद नहीं है और उनका नाम लिया जाना उचित नहीं है, उन्होंने ही इस घटना को करने का प्लैन बनाया था, और बुड़ी तक को खेत में सरकारी ट्यूवल के पास जो खेत था वहां बुलाया था, और शराब इन सभी ने पी थी, और उ प्रेम प्रसंग में ये लड़की जो है, एक से बात करती थी, इसलिए इसमें जो एक अभ्यूप्त है, उसने ये प्लैन बनाया, तो क्योंकि वो इस बात को सहन नहीं कर पा रहा है असलिए नहीं है, आप रहने वाले हैं, असपास के गाओं के रहने वाले हैं, खाना शेत्र और आयके ही है, और इनकी उमर कि एक की उमर 13 सान भी है, एक की उमर 15 साल, 16 साल है, सभी बालक चाह रहे है